हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। होप कि आप सब अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो गाइज़ आज है गणेश चतुर्थी। गणेश चतुर्थी की आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो आज हम बनाएंगे गणेश जी का बहुत ही प्रिय भोग मोदक। मोदक की मैं बहुत ही इजी सी रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी जो बहुत ही जल्दी बन जाएगी। बस कुछ ही मिनटों में आप इस तरह के मोदक बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे काजू और बादाम लिए हैं, इनको दरदरा कूट लिया है। जो भी ड्राई फ्रूट आप इसमें ऐड करना चाहते हैं वो आप ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे काजू बादाम को दरदरा पीस के रख लिया है। उसके बाद मैंने लिया है एक बड़ा चम्मच घी। तो घी को हम गरम करेंगे और इसमें मैंने लिया है एक कटोरी आटा। आटा को हम अच्छी तरह से भूनेंगे, बिल्कुल लो फ्लेम पे भूनना है, गैस को बिल्कुल भी तेज़ नहीं करना है। तो लो फ्लेम पे भूनने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो आटे को हमें तब तक भूनना है जब तक कि इसका कलर चेंज नहीं हो जाए। तो इसका बिल्कुल ब्राउन कलर आ जाएगा और बहुत ही लो फ्लेम पे हमें इसको सेकते रहना है। तकरीबन 10 से 15 मिनट तक मैंने इसको सेक लिया है। उसके बाद मैंने इसमें ड्राई फ्रूट जो हमने अभी कूट के रखे थे वो ऐड कर देंगे। तो बस इसको और 5 से 7 मिनट के लिए भूनना है। ऐसे ही भूनते रहेंगे ताकि ये जो ड्राई फ्रूट भी हमने डाले हैं ये भी अच्छी तरह से भुन जाएं। तो देखिए आटे का कलर बिल्कुल चेंज हो गया है और ये अच्छी तरह से सिक गया है। उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है इलायची पाउडर। उसके बाद मैंने ली है एक कटोरी मलाई। तो यहाँ पे मैं फ्रेश मलाई का यूज़ कर रही हूँ। इससे जो हमारे मोदक हैं बहुत ही टेस्टी बनेंगे, बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे। तो बस मैंने मलाई डाल दी है। और अगर हमारे पास मावा नहीं है तो हम इस तरह से मलाई डाल के भी इसको बहुत टेस्टी बना सकते हैं, एकदम मावा जैसा टेस्ट आएगा। तो देखिए इसको अच्छी तरह से भून लिया है और इस तरह के मोदक बहुत ही आसानी से बन जाते हैं, बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें। और उसके बाद मैंने ले ली है एक कटोरी चीनी और इसको पीस के हम पाउडर बना लेंगे। तो बस मैंने इसको यहाँ पे पीस लिया है। यहाँ पे गैस ऑफ करने के बाद मैंने ये शुगर पाउडर इसमें ऐड कर दिया है जो अभी हमने पीसा है। तो इसको अच्छी तरह से मिलाएंगे। तो यहाँ पे हम इसके बनाने वाले हैं मोदक। और मोदक बनाने के लिए हल्का सा गीला ही होना चाहिए मिक्सचर, जिससे आपके मोदक बहुत ही अच्छे बनेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसमें ऐड कर दिया है 4 चम्मच दूध। दूध को हम थोड़ा थोड़ा करके ही ऐड कर रहे हैं ताकि ये जो मिक्सचर है वो ज़्यादा गीला नहीं हो जाए। इसको अच्छी तरह से मिलाएंगे। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा और दूध का यूज़ किया है क्योंकि ये मिक्सचर अभी भी थोड़ा सा सूखा लग रहा है।
तो यहाँ पे मैंने एक सांचा लिया है, जो मोदक बनाने वाला सांचा आता है, उसको हम अच्छे से घी लगाएंगे अंदर से, और घी लगाने के बाद ये जो मिक्सचर हमने बनाया है ये इसमें ऐड करेंगे। आप चाहें तो मोदक हाथ से भी बना सकते हैं। तो बस अब ये मिक्सचर हमें मोदक के सांचे में भरना है और इसको इस तरह से दबाते हुए हमें मोदक बना लेने हैं। तो लीजिए, तैयार है हमारे बहुत ही फटाफट से बन जाने वाले मोदक। बहुत ही जल्दी बन गए हैं और बहुत ही इजी रेसिपी है, आप भी ज़रूर ट्राई करना। और गाइज़, वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना। मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए okay, bye and take care.